नमस्का दोस्तो आप सबी लोगों को स्वागत है मेरे इस चैनल पे दोस्तो अगर आप हाइवे के किनारे अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो मोधी सरकार आपको ये मौका देने जा रहा है दरासल सरकार हाइवे के किनारे वेसाइड ओमेनिटीज डेवलप करना चाहता है इसके लिए NHAI द्वारा जगा जगा हाइवे विलेज बनाए जाएंगे जहां ये ओमेनिटीज डेवलप की जाएगी इस स्कीम की खासियत ये है के NHAI द्वारा हर स्कीम का पार्टनर बनने के लिए बीट इन्वाइट की है जिसमें कोई भी शामिल होकर अपना बिजनेस शुरू कर सकता है रिपोर्ट्स ये ही बताते है के हाइवे के किनारे बिजनेस की बहुती संभावना होती है इसलिए सरकार ने ये मौका दिया है आईए जानते हैं कि इस कीम के तहट आप किस-किस बिजनेस के लिए अपलाई कर सकते हैं और अपलाई करने के लिए आपको क्या करना होगा NHAI के हाइवे विलेज में आप कई तरह के बिजनेस शुरू कर सकते हैं जैसे आप धावा कोल सकते हैं कारवास्ट का सेंटर खोल सकते हैं या फिर मीटिंग या फिर कंफरेंस का कोई रूम बनाकर उसको प्रोवाइट कर सकते हैं या फिर गेस्ट रूम बना सकते हैं या फिर होटल बना सकते हैं या फिर village hut में आप अपना एक shop खोल सकते हैं, fast food का एक shop खोल सकते हैं या फिर आप कोई restaurant भी शुरू कर सकते हैं उसमें, parking space भी provide कर सकते हैं अगर आप इन business के लिए apply करना चाहते हैं तो NHAI ने बड़ा अच्छा मौका दिया है NHAI के मताबिक आप 19, 20, 25 और 26 सितंबर को अपना proposal online submit कर सकते हैं जबकि 20, 21, 26 और 27 सितंबर को NHAI headquarters में भी आप physically उसको submit कर सकते हैं आप www.nhai.org या फिर www.etenders.gov.in पर online apply कर सकते हैं ये website का नाम मैं अपने description में दिया हूँ आप चाहे तो वहां से भी direct जा सकते हैं इस website में आप NHAI के website पर भी सारी जानकारी हासिल कर सकते हैं आप सोच रहे होंगे कि आप ये business तो करना चाहते हैं लेकिन इसके लिए जमीन कहां से आएगे तो आपको ये जानकर अच्छा लगेगा कि NHAI ने जमीन पर ये highway village डेवलप करने जा रहे हैं जहां आप public private partnership या फिर PPP के तहित NHAI के partner बनकर business शुरू कर सकते हैं तो दोस्तो जल्द से जल्द उसको वहाँ पर apply कीजिए ये वह से जाकर आप जल्द से जल्द उसको apply कीजिए और ये बहुत बरिया मौका अपने हाथ से जाने ना दे तो आज के लिए दोस्तो बस इतना ही thank you दोस्तो बाई